स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, Howzat ऐप को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहाँ लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना कैश।
तो जिस तरीके से CPL आगे बढ़ रहा है, वैसे ही CPL का रोमांच भी लगातार बढ़ते जा रहा है। हमने शुरुआती दौर में देखा किस तरीके से St Kitts की टीम ने अपना परचम लहराया, शुरुआती पाँच मुकाबले जीते, लेकिन उसके बाद उन्हें हार की हैट्रिक भी झेलनी पड़ी है। St Kitts अपने पिछले तीनों मुकाबले हार गई है। आपको मैं अपडेट बताता हूँ कि कल St Kitts और जमैका के बीच जो मुकाबला हुआ उसमें क्या कुछ रहा। जमैका की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ उनहत्तर रन बनाए और St Kitts को कहा कि आप आइए 170 रन बनाइए और जीत दर्ज कीजिए, लेकिन St Kitts की टीम 20 ओवर में एक सौ सैंतालीस रन ही बना पाई, जिसकी वजह से जमैका की ये टीम 22 रन से मुकाबला जीत गई। और मैन ऑफ द मैच कौन रहे आप जानकर खुश होंगे, क्योंकि वो थे आंद्रे रसल। और केकेआर के फैंस ज़रूर खुश होंगे क्योंकि आंद्रे रसल से उन्हें उम्मीद थी कि वो CPL में अच्छा प्रदर्शन करेंगे, अच्छे टच में रहेंगे तो आके वो आईपीएल में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आपको मैं इसके बाद बता देता हूं कि पॉइंट्स टेबल का हाल क्या है, क्योंकि St Kitts की टीम जब पिछले अपने तीनों मुकाबले हारी है उन सब के बावजूद वो अभी टॉप पर है। इसके अलावा एक और मुकाबला हुआ साजिया, वो मुकाबला भी रोमांचक रहा। उस मुकाबले में आप बताइए कि क्या कुछ हाल रहा जो हुआ Saint Lucia Kings versus Guyana Amazon Warriors के बीच में,
जी दीपक, उनका मैच था Guyana Amazon Warriors और Saint Lucia Kings के बीच में, जो कि गयाना ने बहुत इंटरेस्टिंग मैच था, सत्रह रन से जीत लिया है। पहले बल्लेबाजी करते हुए गयाना ने 156 मारे छः विकेट की लॉस पर और Saint Lucia Kings 134 पर ही बिखर गई। और मैं आपको बता दूं, बड़े बड़े नाम जो थे इन के टीम में, गयाना की टीम में, वो नहीं चल पाए, लेकिन ब्रैंडन किंग ने बहुत शानदार बल्लेबाजी की, 57 बॉल्स पे 77 रन मारे, लेकिन हिटमायर हो गए, शोएब मलिक हो गए और हेमराज हेमराज की बल्ले से जी बिल्कुल अपने बल्ले से सेंचुरी जड़ी थी, वो ज़ीरो पर आउट हो गए।
जिन्होंने सेंचुरी भी जड़ी थी अभी कुछ दिनों पहले।
हिटमायर, शोएब मलिक एक एक रन, महज एक रन पर बनाकर आउट हो गए। पूरन ने अच्छे किए, लेकिन टीम को कुछ नुकसान नहीं हुआ। और सेंट लूसिया के तरफ से जीवर रॉयल और रियाज ने दो दो विकेट चटके। और जब बल्लेबाजी की बारी आई, सेंट लूसिया उस टारगेट को नहीं अचीव कर पाया और सत्रह रन से कम पड़ गए उनको वो टारगेट। फैफ डुप्लेसी की भी हमने देखा था किस तरह से उनकी सेंचुरी थी, लेकिन उनका बल्ला आज कमाल नहीं कर पाया और सिर्फ महज उन्नीस रन बनाकर वो आउट हो गए। दीपक, रोस्टन चेस काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं, टिम डेविड काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं, उन्होंने ट्राई किया कि टीम को लेकर जाएं जीत की तरफ, लेकिन वो बिल्कुल भी नहीं हो, हो पाया। और रोस्टन चेज चालीस रन बनाकर दो छक्के और एक चौके की मदद से उन्होंने तैंतीस गेंद में चालीस रन बनाए। और टिम डेविड, उन्होंने भी ट्राई किया, सैंतालीस रन बनाए, लेकिन टीम शॉर्ट हो गई और उनके जो मैन ऑफ द मैच थे गुडाकेश मोती, उन्होंने अच्छी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की। चार ओवर में सिर्फ बारह रन देके दो विकेट चटके, शायद इस वजह से उनको मैन ऑफ द मैच मिला।
तो देखिए, भले ही दो सेंचुरियन खेल रहे हों उस मैच में, लेकिन असली राजा तो ब्रैंडन किंग ही थे, जिन्होंने कमाल की बल्लेबाजी की और अपनी टीम को जीत दिलाई। और इसके अलावा गेंदबाजी में जिस तरीके का प्रदर्शन रहा वो भी काफ़ी शानदार रहा। और देखिए, CPL के तो मैचेस लगातार चल रहे हैं और चलते ही रहेंगे अभी, क्योंकि जिस तरीके से प्लेऑफ आ रहा है उससे पहले एक काफ़ी बड़ा कॉम्पिटिशन है और हर टीम चाहती है कि पॉइंट्स टेबल में ऊपर बढ़ा जाए, लेकिन आप ऊपर बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे ये असली सवाल है। और अगर नहीं बढ़ रहे हैं, कुछ प्राइज़ नहीं जीत रहे हैं CPL में, तो CPL आपके लिए वेस्ट ही जा रहा है, क्योंकि Howzat को आप डाउनलोड कीजिए और सुरेश रैना की टीम को हराइए। इससे पहले आप युवराज सिंह की टीम को हराते थे, आप सुरेश रैना की टीम को भी हराइए और दोगुना कैश जीतिए। और Howzat ऐप डाउनलोड करेंगे तो निराश नहीं होंगे, आपको कुछ ना कुछ मिलेगा ही। ये Howzat ऐप ऐसा है, यहाँ पे आप अपनी टीम बनाएंगे तो कुछ जीत कर ही जाएंगे। और अगर आपको समझ में नहीं आता है कि यार CPL में टीम क्या चुनी जाए, क्योंकि हम तो CPL देखते नहीं हैं, हमें तो पता ही नहीं है कि कौन सा खिलाड़ी कैसे खेलता है, कब किसने सेंचुरी चढ़ दी, तो इसीलिए तो हम आपके लिए CPL के रोज़ अपडेट लेके आते हैं। सुबह मैं और शाजिया आपके लिए अपडेट लाते हैं, इवनिंग में आपको अनुज और जय देते हैं अपडेट, तो कौन सी टीम चुन सकते हैं। तो आप फटाफट ऐप को डाउनलोड कीजिए और अपनी टीम बनाइए। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए स्पोर्ट्स तक को, क्योंकि सारी अपडेट आपको यही मिलती है खेल से जुड़ी हुई।
स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, Howzat ऐप को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहां लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना कैश।